पढ़ के आना है बच्चे थोड़ा सा कल से। तो आत्मनियंत्रण आत्म जागरूकता और इसके अलावा गोल सेटिंग, हमें अपने लक्ष्य को निर्धारित करना है और इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आपको अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने की कोशिश करना है, प्रयास करना है। जब हम इतनी सारी बातों को अपने जीवन में लाते हैं तो क्या होता है कि हमें बहुत ज़्यादा एक मानसिक दबाव मानसिक दबाव का सामना करना पड़ता है। मानसिक दबाव मानसिक दबाव या मानसिक तनाव का हमें सामना करना पड़ता है, ठीक है? तो ये मानसिक दबाव हमें किस प्रकार प्रभावित करता है, कोई बताना चाहेगा? सबको आवाज़ आ रही है मेरी? चैट में लिख के बताएँगे। परविंदर, आवाज़ आ रही है मेरी कि नहीं आ रही है? ठीक है, रोशन लाल को आ रही है? फटाफट करो बाल को। ठीक है, तो जब मानसिक दबाव का हमें सामना करना पड़ता है तो उससे होता क्या है कि हमारी जो गति है, जिस वेग से हम लोग आगे बढ़ते हैं, वो अवरुद्ध हो जाती है। हमें क्या करना पड़ता है उसके लिए? हमें कुछ ऐसी तकनीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है जिससे कि हमारा कार्य सुचारू रूप से चले और हमें मानसिक तनाव भी कम से कम हो। जब हम दिमाग से कार्य लेंगे तो मानसिक तनाव का आना निश्चित है। हम अपने आस पड़ोस में देखें, अपने माता पिता को देखें या अपने कोई किसी बड़े को देखें जो कि दिमाग से कार्य ले रहा है, चाहे वो आपकी फसल को बेचना है, चाहे वो ऑफिस जाना है या आपके रोज़मर्रा के कार्य हैं। इसमें क्या होता है कि उन्हें भी मानसिक तनाव का सामना करना पड़ता है। इसका रिजल्ट क्या होता है? ठीक है, इसका रिजल्ट ये होता है कि आमतौर पे गुस्सा जल्दी आ जाते हैं, सिर दर्द होना, मन ना लगना, बेचैनी। ठीक है, जब ऐसे कार्य कुछ होते हैं तो आपको क्या होता है उसके बाद मा, मानसिक आपको दबाव आ जाता है। ठीक है, तनाव, इसको हाइपरटेंशन भी बोल सकते हैं। ठीक है, हाइपरटेंशन का मतलब क्या होता है? बीपी का बढ़ जाना। ठीक है, बीपी के बढ़ जाने से क्या होगा? आपको तबीयत जो है वो तबीयत सही नहीं रहेगी, आपको दिक्कत रहेगी, आप अपने कार्य को सुचारू रूप से नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो स्ट्रेस को अपने जीवन से हमें हटाना ही पड़ेगा। ठीक है, जो जितना ज़्यादा कार्य करता है उसको उतना ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है। ये बात किसी से छिपी हुई नहीं है। इस बात से आप सब लोग एग्री करते हैं कि नहीं करते हैं? इस बात से आप लोग सहमति रखते हैं कि नहीं रखते हैं?
बताओ बालको। रखते हैं ना? चैट देख रहा हूँ मैं, चैट में लिख के बताना आप लोगों ने। ठीक है। परविंदर बेटा अपना माइक बंद करो पहले तो, है ना? चैट में लिख के बताना है। ठीक है, तो मैं स्क्रीन शेयर करने जा रहा हूँ आप लोगों के साथ। हाँ गौरव बोलो। तो अब मैं स्क्रीन शेयर करने जा रहा हूँ। तो स्ट्रेस को हमें किस प्रकार संभालना है, ठीक है? स्ट्रेस के सबसे पहले कारण क्या होते हैं ये देख लेते हैं। जो प्रमुख कारण है स्ट्रेस का वह यह है कि हम अपने निर्धारित लक्ष्य को अपने ही द्वारा निर्धारित समय अवधि में प्राप्त नहीं कर पाते हैं। जैसे मान लो हमें संस्कृत का कार्य दिया गया है, संस्कृत का कार्य हमें बोला गया था कि आपने दो चैप्टर पढ़ के आने हैं, शनिवार को आपका टेस्ट होगा, ठीक है। फ्राइडे बीत जाता है और आपको पता लगता है कि आपने अब तक उन दो चैप्टर की तैयारी नहीं की है। तो क्या होता है आपके मन में चिंता हो जाती है कि कल क्या होगा, ठीक है ना। निश्चित समय अवधि में दिए गए लक्ष्य को, निर्धारित लक्ष्य को जब आप प्राप्त नहीं कर पाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं आप? स्ट्रेस का जन्मदाता। वो स्ट्रेस को जनने का कारण है। दूसरा, दिए गए निश्चित समय में आपको अत्यधिक, आपकी क्षमता से ज़्यादा लक्ष्यों को प्राप्त करना होता है, ठीक है। जिसको कि हम कह सकते हैं कि वर्कलोड का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में भी क्या हो सकता है, आपको स्ट्रेस हो सकता है, ठीक है। तीसरा आ गया कि मिसमैनेजमेंट। मिसमैनेजमेंट मतलब आपका प्रबंधन जो है वो सही नहीं है, ठीक है। प्रबंधन सही क्यों नहीं हो सकता है? प्रबंधन सही क्यों नहीं हो सकता है? आओ देखें जरा। प्रबंधन सही इसलिए नहीं हो सकता है कि इन चार चीज़ों में से किसी एक चीज़ की कमी है। सेल्फ अवेयरनेस, आत्म जागरूकता की कमी है। आपने बिना अपने बारे में जागरूक हुए आपने लक्ष्य निर्धारित कर लिया। नंबर दूसरी बात, आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी की कमी है। आपने पूरा उत्तरदायित्व नहीं लिया, आपने लक्ष्य निर्धारित कर लिया, आप सेल्फ अवेयर भी थे, आपने पूरा उत्तरदायित्व लिया ही नहीं अपने लिए कि मैं इस कार्य के लिए उत्तरदायी हूँ। लक्ष्य निर्धारित कर लिया, आपने दृढ़ निश्चय नहीं किया, आपने उत्तरदायित्व नहीं संभाला। तीसरा आ गया, आपने टाइम मैनेजमेंट नहीं किया, समय का प्रबंधन नहीं किया।
ठीक है, समय था, लक्ष्य भी निर्धारित था, लेकिन जो हमारे पास समय था उसका हमने उचित प्रबंधन नहीं किया। जैसे उदाहरण के तौर पर मैंने पहले बताया, समय था हमारे पास पाँच दिन का, दो चैप्टर थे संस्कृत के। अगर हम उचित प्रबंधन करते तो दो दिन में एक चैप्टर पढ़ लेते, ठीक है, उसमें चार दिन लगते और आखिरी के दिन में हम लोग क्या करते, उस चैप्टर को रिवाइज कर लेते ताकि हम शनिवार को उचित प्रदर्शन दिखा पाते। लेकिन हमने क्या किया, उचित समय का प्रबंधन नहीं किया। हमने सोचा कि देखेंगे देखेंगे, एक दिन बीता देखेंगे, दो दिन बीता देखेंगे। जब आखिरी दिन आ गया तब भी हम देखते ही रहे और हमें क्या आ गया, स्ट्रेस आ गया। चौथा आ गया एडेप्टेबिलिटी, आपने अपने आप को सही रूप से नहीं ढाला। ठीक है, आपके पास लक्ष्य ज़्यादा हो गए, आपको अपने समय को और अच्छे से मैनेज करना था, या आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और को देनी थी, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ानी थी। ठीक है, आपके पास संसाधनों की कमी थी या संसाधन ज़्यादा थे, आपने उस बारे में भी ध्यान नहीं दिया, तो आपने अपने आप को उचित रूप से मौजूदा परिस्थितियों में नहीं ढाला। इससे भी आपको क्या आ सकता है, स्ट्रेस आ सकता है। तो ये कुछ कारण थे, अन्य कारण भी हो सकते हैं, जैसे कि हमारी शारीरिक अक्षमता, शारीरिक रूप से हम सक्षम नहीं है, हमारी तबीयत ठीक नहीं रह रही है, उसकी वजह से भी हमें क्या हो सकता है, स्ट्रेस हो सकता है। अगर हमारा व्यवहार ठीक नहीं है, दूसरों के साथ हमारा व्यवहार ठीक नहीं है, तो क्या हो सकता है, तब भी हमें स्ट्रेस हो सकता है। ठीक है, तो ये कुछ कारण हैं जिनको हम अपने जीवन में देख सकते हैं, उनसे जूझते हैं और उनको हम सुधार करके स्ट्रेस में कमी ला सकते हैं। ठीक है, तो स्ट्रेस को मैनेज करना, स्ट्रेस यानी कि दबाव, मानसिक दबाव, उसका प्रबंधन करना। मानसिक दबाव तो रहेगा, मानसिक दबाव रहेगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसका प्रबंधन करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है व्हाट इज स्ट्रेस. ठीक है, हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रेस का मतलब वो बताने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो स्ट्रेस का मतलब क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। स्ट्रेस का मतलब है यह कोई वैसी आपकी मानसिक, शारीरिक, सामाजिक या भावनात्मक स्थिति हो सकती है जहाँ पे आपको खतरा या डर महसूस हो। ठीक है, आपसे किसी प्रकार की डिमांड हो जाए जो कि आप पूरा ना कर सकें। ठीक है, यह जो कारक हैं जो कि ऐसी स्थिति को पैदा करते हैं उनको स्ट्रेसर्स कहा जाता है। ठीक है ना, तो मैंने आपको इसके कारण बताए हैं। अब हम देखेंगे कि स्ट्रेस को हम किस प्रकार कम कर सकते हैं अपने जीवन में। ठीक है, तो हमें स्ट्रेस मैनेज करने से पहले स्ट्रेस मैनेजमेंट के ए, बी और सी को ध्यान में रखना है। तो ए क्या है? एडवर्सिटी और स्ट्रेसफुल इवेंट। एडवर्सिटी मतलब हमारे से विरुद्ध जो स्थिति है उसको हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। जो हमें स्ट्रेस पैदा करने वाली, तनाव पैदा करने वाली स्थिति है, हमें उसको ध्यान में रखना है। बी मतलब आपकी जो धारणाएँ हैं, ठीक है, या आपकी जो सोच है जिसके अनुसार आप स्ट्रेस की स्थिति में व्यवहार करते हैं, आपको उसको भी ध्यान में रखना है। और सी आपको क्या ध्यान रखना है? कॉन्सिक्वेंसेस, परिणाम। एक स्ट्रेसफुल इवेंट, इवेंट का, एक तनावपूर्ण स्थिति का जो परिणाम है, आपको उसको भी ध्यान में रखना है, ठीक है। तो हमने तीन चीज़ें देखी, एक कारण, एक हमारी क्षमता, हमारा धारणाएँ, हमें किस प्रकार इस स्थिति को मैनेज करना है, हम किस प्रकार स्थिति को मैनेज करते हैं, उसको भी आपने ध्यान में रखना है। और तीसरा, उसका परिणाम क्या होगा, उसको भी आपने ध्यान में रखना है। आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया है तो चैट में लिख के बताइए हाँ या ना।